नबश्कार मैं दोशियल सिंग एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी त्यारी भी बहुत बढ़िया तरीके से चल रही होगी UPieces pre के पिषले 30 वर्चों के पेपर्स को एक्स्पीनिशन के साथ मैं से हम कवर कर रहे थी हम उनिसब क्यानवे से लेकर के 2023 के UPieces pre के सारे के सारे के सारे पेपर्स को यहां पे कवर करेंगे पंद्रे पेपर अब तक मैं आपको प्रोवाइड करा चुका हूँ, यह 16 पेपर है, 16 पेपर का सेकेंड पार्ट है, फस्ट पार्ट यानि जो 50 कुश्चन ते सुरुआती, वो मैंने आपको कल प्रोवाइड करा दिये थे, तो यहां से जब यह 16 पेपर कवर हो जाएंगे, त पेपर्स हैं, तो क्या इनका बेनिफिट हमको आरो एरो एक्जाम में भी देखने को मिलेगा, तो मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, बाकि आपका विवे क्या कहता है, यह आपके उपर डिपेंट करता है, मेरा यह मानना है कि आरो एरो का जो सेलेबस है, प्रिलिम्स का जी प्रशनों के ट्रेंट को समझा है, कहां से, किस पोर्शन से, कितने प्रशनों पूछे जा रहे हैं, इसको समझा है, इसके साथ साथ आपने प्रशनों के आपसंस पे भी काम किया है, उसकी एक्स्प्लिनेशन को ठीक से समझा है, तो ऐसा मानना है कि आपका जो मैक्सिमम काम में दोनों एक्जाम में चाहे आरो यारो चाहे यूपी पीसेस प्रियू वो यहां से घतम हो जाएगा इसके साथ साथ आपको सिर्फ करेंट अच्छी तरीके से कवर करना है आपका 90% काम सिर्फ इनी दोनों चीजों से हो जाएगा ठीक है और बाकी जब चीजें हो जाएंगी पेपर विपर कंड़क्ट आपका हो जाएगा तो उसके बाद में प्रूफ सहित में सारी चीजें आपको यहां से जो है बताऊंगा वो बात की बाते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक क्या प्रश्टा है आईकर विभाग के द्वारा जारी पैन कार्ड निम्नम ऐसे कि सुद्ध से के लिए प्रियुक्त नहीं किया जाता है तो आप जानते हैं जो पैन कार्ड होता है वो आपकी जो डेट अब बर्त होती है उसका भी प्रमाण होता है इसके साथ साथ वह बताता है कि आप एक रजिस्टर टैक्सपेयर हैं इसके साथ आपकी आइडेंटिटी के क्या है Politique नहीं किए भारत में नियोजित अर्थ विवस्ता कि पढ़ती पर अधारी थैज था इस प्रकार की अर्थ विवस्ता को भारत के द्वारत टो यह भारत में mulationsekobi बुआ पाई जाती है मिश्रित अर्थ विवस्ता पाई जाती है मिश्रित अर्थ विवस्ता में क्या होता है कि जो सार्वजनिक चेत्रक है सार्वजनिक चेत्रक यानि कि आपका जो सरकारी चेत्रक है और जो आपका नेजी चेत्रक है दोनों मिल करके एक दूसरे के साथ सहयोग करके काम करते हैं यहां पर एक सीधी लाइन में अगर हम यह कहें तो कह सकते हैं कि मिसरित अर्थ विवस्ता में सारवजनेक और निजी छेत्र का सह अस्तित्वा देखने को मिलता है ठीक है तो भारत में कौन सी अर्थ विवस्ता है मिसरित अर्थ विवस्ता है विशेश आर्थिक चेत्र अधीनियम कब पारित किया गया था तो ये मई 2005 में पारित किया गया था और मैं आपको बताते चलता हूं देखिए जो पराने हमारे वीवर हैं उनको पता ही है जो अगर ऐसे हमारे को शिम्मित्र होंगे जो इस वीडियो के माध्यम से जोड़ रहे होंगे तो उनको ब हम अब तक कवर कर चुके हैं तो जो चीजें या जिनकी एक्स्प्लेनेशन आपको ना देखे तो आप ये मान करके चलेंगे उस प्रश्ण के बारे में हमने पहले पता रखाए ठीक है तो ये जो प्रश्ण है विसेश आर्तिक शेत्र दिनियम वाला इसके बारे में भी हम दी जा चुकी है भारती करशी में निम्न उत्पादक्ता लो प्रोडक्टिविटी का कारण क्या है भारत की करशी में जो उत्पादक्ता है वो कम क्यूं होती है पहला है कि आवश्चक्ता से अधिक लोगों का करशी कार्यों में लगा रहना जोतों का आकार छोटा है इसके किया था तो यह 1969 में किया था याद रखेंगे बैंकों का जो राष्टी करण हुआ था इससे जुड़ा हुआ काफी सारा जो डाटा है वो मैं आपको पहले प्रोवाइड करा चुका हूँ इसके साथ साथ चैनल पर मिल जाएगी अपचाहें तो भहां से देख सकते हैं जो भी बेसिक चीजे हैं पहले प werenk-, भारति रुपे की पूर्ण, के परिक्षंट परिक्षन जिससे समिति के द्वारा किया गया इससे या मिद्दि रखेंगे तो तारापोर समिति जो है वह इससे सम्बंदित है य। आरभी के दवारा तारापूर की अद्धिष्टा में 6 सदस्रे समिति नेुक्ति की गई थी जिसने northern रिपोर्ट जो है 31 जोलाई 2006 को सरकार को सौपी थी तो तारापोरसमिती का संबंध किस से है वो आप याद रखेंगे IRDA किसका नियमन करती है तो ये बीमा कमपनियों के निगमन का कार करती है IRDA इसके बारे में जानते है कि IRDA क्या है केंदर सरकार ने बीमा कमपनियों का नियमन करने के लिए IRDA जिसको हाँ IRDA बोल देते है IRDA अधिनियम 1999 के प्रावधानों के अनुसार 19 अपरेल 2000 को बीमा, विनियामक और विकास प्राधी करण यह इसका पूर्ड रूप है IRDA का बीमा, विनियामक और विकास प्राधी करण इसका गठन किया था तो कब किया था यह 2000 में किया था यह प्राधी करण संसद के प्रती responsible होता है और इसके निर्देशों को बदलने का काम हो या इसको दिशा निर्देश देने का अधिकार हो यह दोनों संसद के पास है इसका उदेश है बीमा पॉलिसी धारकों के हेतों की रक्षा करना तथा बीमा उध्योक के विवस्थित विकास को विन्यमित करना, उसका समवर्धन करना और उसको सुनिश्चित करना, मुख्याल है कहां पे इसका है, हैदराबाद में है, आगे देखते हैं निमनमैसे कौन सा देश भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साजीदार है, तो USA भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साजीदार है, लेटेस्ट डेटा को अगर हम देखें तो 2022-23 में अमेरिका भारत का सबसे बड़ा व्यापार एक साजीदार था दोनों देसों के बीच में दुपक्षिय व्यापार 2021-22 में 119.5 अरब डॉलर के मुकाबले 2022-23 में बढ़ करके कितना हो गया है 128.55 अरब डॉलर हो गया है लिए 140 डिग्रीघ के बीच जो टेमेशर होता है उसमें बैक्टेरिया उत्पुर्ने का खतरा Santana के बीच का तो बैक्टेरिया सबसे जजादा के का सकते हैं सरवाइब करते हैं उसलिए इस जोन को so स्थान का टापमान 40 डिगरी फारेन हाइट से एगर कम होगा तो इसका एनुचित माना जाता है और रूपांतरन के अनुसार यह निरधारित तापकरम 2.2 degree Celsius से 3.3 degree Celsius होता है तो यहाँ पर option में क्या दे रखाता है आपका 4 degree Celsius तो जो इसके सरवादिक नजदीक है तो इस वज़े से विकल्प एक आपका जो है वो सही हो जाता है ठीक है अब जो 36 degree Fahrenheit में दे रखा है अब Fahrenheit और Celsius पैमाने के बीच में क्या relation होता है वो मैंने आपको पहले भी बताया था ठीक है C बटे 5 बरावर F माइनस 32 बटा 9 ठीक है यह जो है Celsius और Fahrenheit पैमाने के बीच में relation होता है सचालित कलाई घडियों में उर्जा जो मिलती है वो किस से मिलती है तो हमारे हाथ के जो बिन संचलन होते है एक्टिविटीज होती है उसकी द्वारा जो है कलाई गडियों में उर्जा जो है वो मिलती है थर्मो स्टेट वह यंत्र है यह थर्मो स्टेट का का काम क्या होता है यह थर्मो स्टेट जो होता है किसी भी सिस्टम का किसी भी निकाई का जो जो दाब होता है वो अधिक हो जाता है और अधिक दाब पर पानी अधिक टेंप्रेचर पर उबलने लगता है यह जो है इसका अंसर है अब यहां पर इसके बारे में कुछ एक्स्प्लिनेशन देखते हैं कमरे के सामाने ताप एवं वायुदाब पर पानी 100 डिग्री सेल्सिय बॉइलिंग पॉइंट और उस्मा की जो मात्रा है वो बदलती जाती है वायुदाब में बर्दी होने पर पानी के क्वथनांग तथा उस्मा की मात्रा क्या होती है बढ़ती है तथा वायुदाब में कमी होने पर क्वथनांग और उस्मा की मात्रा घटती जाती है प्रेश पहना ज्यादा आराम दे होता है, क्यों होता है, क्योंकि जो सफेध कलर होता है, वो अपने उपर पढ़ने वाली जो हीट होती है, उसको रिफलाक्ट कर देता है, परावर्दित कर देता है, आप देखते होंगे, ज्यादा तर लोग जो होते हैं, करमियों सफेद कपड़े पहने पसंद करते हैं। काला कपड़ा पहन करके आप दूप में निकल जाइएगा। तो आपका परिधान वो बहुत ज़्यादा गरम हो जाता है क्योंकि ब्लैक कलर जो होता है वो हीट को क्या करता है अब्सर्ब करता है अपने अंदर अबसोसित कर लेता है ठीक है और वाइट कलर होता है या वाइट कलर का जो कपड़ा होता है वो उसमा को क्या कर देता है परावरतित कर देता है इ आपको पता है कि इसके बारे में पहले भी बात करी है कि लाल रंग की जो वेवलेंथ होती है वो सबसे ज्यादा होती है और जिस रंग की वेवलेंथ जितनी ज्यादा होगी जितनी ज्यादा उसकी तरंग देर्द होगी उसका प्रकीरडन उतना ही कम होगा और जब प्रकीरड सबसे ज़ाधा होता है लालरंग की तरंग तरढ़ का यहारिन घ्रण सबसे कम होता है तो सबसे कम हो गा तो लालरंग जो होता है यो दूर से देखने पर ही आपको नजर आजाएगा ठीक है तो और आर दोनों सही है और आर एक ही जो है सही व्याक्या है किसी रंग का प्रकीरडन जो होता है उसके वेवलेंद पर निर्बर करता है तरंग देर पर निर्बर करता है जिस रंग का तरंग देर जितना ज्यादा होगा उसका प्रकीरडन उतना ही कम होगा और जिस रंग का तरं का जो सिगनल है वो लाल रंका बनाए जाता है ताकि वो दूर से ही विक्ति को इस पास ट्रूप से दिखाई पड़ जाए अगला प्रश्ण है निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है तो आपको जो गलत कथन है वो आपको यहां से चुनना है तो पहला देखेंगे आपके एयर करम को नहां ताफ करम तेमपरीचर को कंट्रॉल करते हैं जब आपको गर्मी लगती है वहां से हुमस ही को पसीन हो नहीं आए नहीं और रसे लेकिन आपको पसीनह 내้ घड IT वहाँ पर आपको फील नहीं होगी लेकिनूबर्ण है को अरध्रता को नियंत्य नहीं करता है कि क्यों कि आप देखते हैं कभूंढीन काफसे आपको घर्मी नहीं लगी। लेकिन कभी कभी हार। बोड़ी है वो चिप चिप होने लगती है हलका हलका पसीना या उमस टाइप की आपको फील होने लगती है तो कूलर जो होता है वो आर्दरता को नियंत्रित नहीं करता है और यह कह रहा कि करता है तो यह कथन जो है आपका तो शरब फे और द्रश्य इन मतलब जो विजूरब चीजे के एंवाज होती है वो दोनों जो ऑते हैं यह इक सात में स्टार्ट होते हैं ठीक है तो पहला ही यह तो आपको पता ही है कि इस आतो प्रहनज है किए पर तिव के बरांट में तो ने बढ़ करे गा नहीं सारी ऐ है श्रभ्यों द्रवयो द्रश्य एक सारो हो या नहीं हो श्रभ्यो दुरं आ데ेछ तरफी सरूल यह साथ यह जा है द्रश्य में क्या लगाया जाता है औडियो सिंक्रोनाइजर लगाया जाता है जिस वज़े से यह जो तुटी होती है बीच में टाइम में जो गैप होता है सरब द्रश्चिके में इसको बिलेंस कर दिया जाता है तो किसकी वज़े से होता है यह आडियो सिंक्रोनाइजर की वज़े यो त्नियुट्रों थो तेन अधिन कर नहीं, परमाड़ू से बनता है उन्हें कहते हैं मूलकड परमाड़ का टारू पॉर इक इस्थाई मूलकड और एक अस्थाई मूलकड त्सक्राइब किया होते हैं, इसके अंतरगत आपके एलेक्ट्रों, प्रोट्ट्न, नूट्रिन, तो यह सारे हैं एताई मूलकडों जनका 이वसता अस्तित्व दिरग काली न पेचा हन्होता है तो सभी प्रकार के मैससOn partir जो होते हैं लो इवसता उनक्राइव करने हैं स्वतंत्र अवस्था में यूट्रॉन भी जो है उब एक इस्थाई करन कहला था है कि यह उस्त आयू कितनी होती है 17 मिनट होती है अडू परमाड़ो कड़ों में सब्से ज्यादा मात्रा में पाया जाता है सरवाधिक पाया जाने वाला तत तो जो है वो तो पाया जाता है और इसके साथ आप देखेंगे यहां पर भूपर पटी की बात जब आती है के जो हमार उसमें सबस्यादा पाया वाले तब तो आक्सीजन है और वाई मंडल में सबस्यादा पाया जाने वाला जो गैस है वो कहा है नाइट्रोजन है तो यह तीनों चीजे यही से आप समझ सकते हैं X jυ प्रोंडींग, VASP LAMP, PRAI Shड़क प्रकास के लिए प्रयुक्त होते हैं, क्यों । इनका प्र करता है लो असा होता है एक वरनी होता है योद इस आम शूर्णी करते है और माहलो बारिष भारनी होती है या पानी की बूंदा या ओस्राइ risk & quarter तो पानी की भूंदों से गुजनने पर भी यह इसका डिवीजन नहीं होता है, यह विभक्त नहीं होता है, और जो है अच्छा प्रकास दिखाई देता है, है ना, मुत्रालियों के पास में नाक में चुबने वाली गंद जो होती है, जैसे मार्केट में जो टॉयलेट बने हो नहीं होटा है, उर्पॉड की बात करेंगे तो मुत्र हलका अंभली होता है, जिसका पी एचछ लेवल लगभग सिक्स का स्पास होता है, और यूरो क्रोम वरणराग इसमें पायजाता है, जिसकी उपस्तेति के वज़ए से मुत्र का रंग हलका पीला होता है, मुत्र में 95% water होता है, 2.6% urea होता है, 2% अनावश्यक लवणों के आयन होते हैं, 0.3% creatinine और सुछ मात्रा में uric acid और अन्य अपसिस्पदार जो है इसमें पाहे जाते हैं, यह इसका composition है, polythin की जो थेलियां होती है, उनको नस्ट नहीं किया जा सकता है, क्योंकि यह कारण होती है ठीक है दूद्ध क्या है colloidal material है पड़ार्थ जिसका सफेद के करण होता है केसीन के कारण होता है कैसीन इसमें उपस्र्ट होता है इसके विजये से तो अगर सुबान का पालन माणव करे С tenían दूर कर जाएगा तो जापानी इनसेफिलाइटिस जो रोग उससे बचा जय सकता है जापानी इनसेफिलाइटिस।र रोग का र्क फ्लैवरेडी कुल का वाइरस ठीक है एक वाइरस होता है जो किस कुल से संब्द रखता है फ्लैवरेडी कुल से संब्द रखता है इस विशाडू का वाहग है क्यूलेक्स प्रजाती का मच्छर。 चींकर आदमी को वाहग होता है Circus पालतू सूर, चदा जंगली चडिया जापनी इंसेफिलाइटिस विशाली के वहांग होते है. विशाली होते हैं अगला सहिति पालतू सूर से प्राप्त करके पॉर्प पराप्त करके अनुषशुं और जानवरों को संक्रमत bet करते हैं. या अन्य किसी पालतू पस्मे जापन इंसेफलाइटिस के विशाडू नहीं पाए जाते हैं अगला है किसके जांचने के लिए ELISA टेस्ट किया जाता है तो ELISA टेस्ट AIDS की जांच के लिए किया जाता है AIDS की फुलफॉर्म क्या होती है Acquired Immunodeficiency Syndrome आपको पता है और ELISA की फुलफॉर्म होती है Enzyme Linked Immunose Orbant Essay ठीक है यह ELISA की फुलफॉर्म है रक्तदाब नापने के यंतर का नाम क्या है तो स्फिक्मो मैनोमीटर की साहता से ब्लड प्रेशर नापा जाता है और आप्शन में जो टेकोमीटर, आक्टीमीटर या बैरोमीटर दे रखे हैं प्रेशन में चाहते है या बैरोमीटर आपको पतहिए तो 37 degree Celsius होता है और फारिन हाइट प्रेशर प्रेशन में पर यह 98.6 के आसपास जो है देखने को मिलता है और इससे उपर का अगर तापमान होता है तो इसका मतलब है कि आपको फीवर है सामाने सरीर का जो तापमान है वो किस पर आधारित होता है होमोस्टैसिस पर आधारित होता है और होमोस्टैसिस क्या है एक ऐसी घटना है जिसमें सरीर आंतरिक स्थितियों को यदा संभव स्थिर रखने के लिए अपने कार्यों को कंट्रॉल करने का काम करता है किस तत्व की कमी से घेंगा रोग हो जाता है तो घेंगा रोग जो होता है वो आयोडीन की कमी से होता है भोजन की आयोडीन का रुधिर में अफसोशन और संचरन आयोडीन आयनों के रूप में किया जाता है। थाइराइड की अलप क्रियाशीलता प्राए भोजन में आयोडीन की कमी या मूत्र में आयोडीन के अधिक उत्सरजन के कारण होती है। थाइराइड कम काम करने लग जाए या उसकी क्रियाशील तक कम हो जाए तो यह किसके कारण होती है अगर आप भोजन में पर्याप्त मात्राम आयोडीन नहीं ले रहे हैं या फिर मुत्र में आयोडीन का अधिक उतसरजन कर रहे हैं तो इस वज़े से थाइराइड जो है अल् बढल 3 पीजरता मैं किया है तो सिंधू आम की बीज रहत पर जाती है जिसमें बीज नहीं पाया जाता है पीठ करांथी का सम्वंदर किसके उत्पादन से है तो तिल्हन उत्पादन को जो सरसों और सूरज मुखी क्योंकि यह भी तिलहन फसले हैं तो इनके उत्पादन से संब्देता है गोल्डन फाइबर रेवलुशन ये किसे संब्देता है ये फ्रूट्स हनी एंड होटी कल्चर बागवानी जो होती है उससे संब्देता है प्रूडक्शन से जुड़ी हुई है नीली क्रांती मथस्य उत्पादन या मशली उत्पादन से संब्देता है रजत क्रांती जो है अंडा उत्पादन से संब्देता है इसके लावा कुट उत्पादन को भी जो है आप रजत क्रांती का नाम देते है सदाबहार क्रांती जो ह आपने जो देखा था आपने हरित करांती जो देखा था वो खाध्यान विशेश रूप से किसकी बात हो रही थी वहां पर खाध्यान की बात हो रही थी और खाध्यान में भी जो हरित करांती आई थी वो विशेश रूप से गेहूं और चावल की फसल के लिए थी सदाबाहर क यह जो है उरवरक उतपादन से जुड़ी हुई है, गोल करांती का संबन दालू से है, काली करांती का मतलब है पेट्रोलियम उतपाद, ठीक है? तो यह सभी करांतीया हैं, जिन मैंसे अक्सर करके एकजाम में आपको काफी सारी चीज़ें देखने को मिलती है, उसको आप यहा नामक रोगी में 1982 में प्रतिस्थापित किया गया था। धूल रोकने के लिए सबसे उप्युक्त व्रक्ष कौन सा है? धूल प्रदूशन को होता है। उसको सबसे ज्यादा कौन सा व्रक्ष रोकने का काम करता है। प्रदूशित हो रहा है। जैविक ऑक्सिजन मांग इसको कहा जाता है। बायलॉजिकल ऑक्सिजन डिमांड बी ओडी संचेप में इसको कहते है। यह ऑक्सिजन की वो मात्रा है जो सामा निताब पर किसी जल के एक लीटर हिस्से को पांस दिन में सोचमजीवों में लंग होती है। जिस जल चेतर में जावा उक्सिजन की डिमांड हो रही है उस जल चेतर का जो जल है वो उतनी ही ज्यादा मात्रा में क्या है प्रदूशित है। यह इससे पता चलता है। ठीक है। तो B.O.D. जो है जल प्रदूश्रण के मानक निर्धारण का महतफून और बी ओडी का अधिक होना जल के संक्रमण को दर्शाता है पहला कंप्यूटर किस के द्वारा बनाया गया था तो चाल्स बैबेस के द्वारा पहला कंप्यूटर बनाया गया था और इनी को कंप्यूटर का पितामह भी कहा जाता है आधने कंप्यूटरों का लगू रूप कर सम्भवपयां थे लाया है ये सम्भब हो पाया है leps when we have some complicated To Im3 circuit control in टो इंटीग्रेटड़ सपकती है जह होती है सूश्म electronic circuit यवै सूशनों सु स्bud Mate शיחर होने के बाद में ऐस आविश्चार होने के लगा है तो पहले चिप्स के इस्थान पर कंप्यूटरों में क्या यूज होता था ट्रांजिस्टर यूज किये जाते थे तो तब उनका आकार जो था कंप्यूटरों का बड़ा होता था जब से IC चिप्स आए यह integrated circuit आया तब से जो है कंप्यूटरों का आकार धीरे धीरे छोटा होता चला गया है संगड़कों के IC चिप्स किस के द्वारा बनाए जाते हैं मतलब किस चीज के यह बने होते हैं संगड़क का मतलब कंप्यूटर ही होता है तो कंप्यूटरों के IC चिप्स होते हैं यह किस से बने होते हैं कंप्यूटर में उप्योग आने वाले इंटीग्रेटेड़ सर्केट चिप्स सिलिकॉन के बने होते हैं, सिलिकॉन एक क्या होता है, सेमी कंडक्टर होता है, अर्थचालक होता है, सबसे पहले 1958 में जे एस किल्बी ने एक छोटे से चिप के रूप में संपूर्ड इंटीग्र कूट उतरपदेश में की गई थी, उतरपदेश के सम्मंद में निमनकतनों में से कौन सा एक सही नहीं है, तो यहां से देखेंगे जनसंक्या की दरस्टी से सबसे छोटा जिला महोबा है, सही बात है, नियूनतम शाक्षरता वाला जिला जो है, वो श्रावस्ती है, यह भी सही है, सबसे ज्यादा छेतरफल वाला जिला लखिम पुर्खेरी है, यह भी सही है, लेगिन नियूनतम लिंगान उपात वाला जिला जो है, वो बदाईू नहीं है, तो यह यहां से गलत हो जाता है, अर्जुन बांध नहर से उतरपदेश का जो लाभानवित जिला है, वो प्राथमिकता दी जा रही है, तो वो आयू बर कौन सा है, तो वो 14 वरस तक की आयू के बच्चे हैं, जिनको प्राथमिक शिक्षा उपलत कराने में, पहली प्रायरोटी दी जा रही है, उत्तरप्रदेश उध्योग बंदू योजना का उध्देश है, जो भी उध्योग के प्रताबगड़ का 998 है आजमगड़ का 1099 है जौनपूर का 1024 है अब लिंगानुपाद से जुड़ी हुए कुछ आंकड़े यहां पर देखते हैं उत्रपदेश का जो आउसत लिंगानुपाद है 2011 की जनगड़ना के अनुसार वो 912 है और भारत का जो लिंगानुपाद है वो 941 है 2001 से लेकर के 2011 के दोरान उत्रपदेश के लिंगानुपाद में 14 अंकों की व्रद्धी हुई है सबसे ज्यादा लिंगानुपाद वाले जिले गर देखें घटते विकरम में तो जॉनपूर सबसे उपर आता है सबसे लिंगानुपाद है प्रती 1000 पूर्शों पर महलाओं की संक्या 1024 है जॉनपूर जिले में उत्रपदेश के शिशू लिंगानुपाद की बात करें 2011 की जनगर्णा की अनुसार तो उत्रपदेश का शिशू लिंगानुपाद यानि को मिलता है आपका बाग पजले में महाधान जिसको सूपर राइस कहा जाता है ये विक्षित किस ने किया था तो ये जी एस खुस के द्वारा विक्षित किया गया था महाधान वाली किसमती चावल कीज़ पर काम करना स्टार्ट किया था जी एस खुसको 1977 में बूरलोग पुरस्कार दिया गया 1987 में इनको जापान पुरस्कार दिया गया और 2000 में इनको दे वर्ल्ड फूड प्राइस दिया गया और नौशंदी मेला यह आपका मेरट में लगता है माहर्शी वालमी की आश्रम कहां पर इस्थापे थे तो यह बिठूर में इस्थापे थे उत्रपदेश के किस जिले में यूरेनियम के सीमित भंडारों की खोश की गई है तो यह ललित पुर में की गई है यहां पर मैंने जितने भी इंपॉर्टेंट खनिज हैं उत्रपदेश के वो सारे के सारे यहां पर एड़ कर दी है तो दुबारा से आपको खनिजों के बारे में पढ़ने के जो इतनी पढ़ने के जिसे हीरा यह बांदा और मिर्जापर में पाए जाता है सोने की बात करेंगे तो शारदा और राम गंगा की रेट में परशोई छेतर जो है सोन बदर का इसके अलावा ललितपुर का बेरवार छेतर जो है यहां पर सोने की जो है आयसकर पाहे जाते हैं चूना पत्थर की बात करेंगे तो मिर्जापुर में गुर्मा, कनाश, बासुहारी, छेतर, इसके इलावा सोन भदर में कजराहट, ये जो है चूना पत्थर के लिए जाने जाते हैं पाक साइट की बात करेंगे तो बांदा, वाराणसी, लालितपुर, पोटास, लमड जो है इलावा, चंदॉली, बांदा, जहासी, सोन भदर, डोलोमाइट ये इंपोर्टन्ट है, ये जो है सोन भदर और बांदे में पाये जाता है, अंडालो साइट ये भी कर्फी वर उसँरmost है ये रोक्फास पेट वाला ठीक है लफनितपूर, चऑना कले ये भी पूछा गया क्ऊशन है, बांदा और सोन भदर में पाये जाता है, ग्रेनिएट जो है ये बांदा, हमीर पूर, लेत-पूर, महोबा इन में पाये जाता में नाइसपूरत की बात करेंगे तो पूचा गया कोश्चन है मिर्जापूर और जहांसी में तो यह शॉंपर में सब्सक्राइब भी पिछली पीपर में दे चुका हूं मैं ऐसे ही नहीं बोला हूं, मैं आपको करा चुक हूँ तभी जल्दी जल्दी इसको कवर कर रहा हूं क्योंकि जो प्रश्ण मैंने आपको पहले बता दिये हैं, जनकी explanation आपको दे दिये, तभी मैं बोलता हूं कि इसके बारे में जानकार ये आपको पिरे पेपर में मिल जाएगी और इसी बाज़ेसे कहता हूं कि एगर आप नए हैं तो पहले पेपर से देखना स्टार्ट करियेगा है फि doğru कि सासन ने संगीत रतन पुरसकार किसकी इसमृति में प्रारम किया था तो संगीत रतन पुरसकार जो था उस्ताद बिस्मिल्ला खां की इसमृति में प्रारम किया गया था के रिजर्व बैंक के तीसरे गवर्णर ठीक है उनिस सो तालीस से उननचास तक रहे थे सीड़ी देश मुख ये उनिस सो पचास से चपन तक देश के वितमंत्री के पत्पर भी जो है नोंने काम किया था राजीव गांदी पर्यावरण पुरसकार किस शेत्र में प्रध्योगी की और विकास से जोड़ा हुआ पुरसकार है और इस पुरसकार की स्थापना 1993 में तो यह हो गया आज का सैसन और इसी सैसन के साथ में आपका 16 पेपर जो है वो कंप्लीट हो चुका है ठीक है और 16 पेपर मतलब 1700 से उपर क्वेश्चन्स होंगे जिनको एक्स् पेपर पहले देख रहे हूं तो इसको यह पता लग गया होगा कि 14 पंद्रेवे पेपर को जब हम कर रहे हैं तो इसमें से काफी सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो 13 पेपर में हमने पढ़े हैं और यही ट्रेंड है यूपी पीसेस का इसी को आपको समझना यूपी पीसेस में 40 मिनिमम आपको मैं क्राइटेरिया बता रहूं कब से कम 40 परतिशत प्रशन तो ऐसे होते ही होते हैं जो प्रिवीश यूपीटेड होते हैं आपको समझना है हंड़ेट पर्शेंट की तरफ आप पो जाना नहीं है प्रिवीश यूपर आपको बहुत अच्छी तरीके से त्य कि इनको आप बिल्कुल भी नजर अन्दाज मत कीजए गा बाकी जब पेपर हो जाएंगे ना चाही आरो यारो का हो चाही यूपी पीसस्प्री का हो मैं प्रूफ के साथ मैं आपको इसी सीरीज से बहुत सारे कुश्शन मैं आपको दिखाऊंगा यहां पर तब आपको यह कैसे रेलाइज होगा क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि ना बड़ा चैनल नहीं तो लोग टरस्ट नहीं कर पाते हैं और यही चीज्श अगर किसी बड़ी कोचेंग का टैग लगा करके आपको मिल रही होती और कशड़ा परोसा जा रहा होता ये भी नहीं आपको दिया जा या देगे कुछ चीज़ें ऐसी होते हैं जिनको आप चाहो तो complex बना लो लेकिन दरसल वो complex होती नहीं है ठीक है तो चीज़ों को हमें ऐसे नहीं देखना हैं कि ये बहुत ज़्यादा कट हैं चीज़ों को हमको सरल बनाना है अब आप सौ किताबें कटा कर लो अपनी अलमारी में वो भी जो है काम नहीं करेंगी लेकिन आप एक चीज़ को भी बहुत अची दरीके से फोलो कर लेंगे और बार बार उसको रिवाइस कर लेंगे तो वो भी कभी कभी जो है आपको बहुत ज़्यादा बेनी फिट दे जाएगी ठीक है तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं आपसे फिर एक नेक्स्ट वीडियो में गने टॉपिक के साथ मैं तब तक के लिए नमस्कार जाहिन